कुछ नहीं बदल सकता है। कहते हैं, इनसान चाहिए, तो अपनी जिंदिगी बदल सकता है। लेकिन मैं, मैं कुछ नहीं बदल पाई। अब मैं अपनी मौन तेख रहीगा। मेरी मौन को कभी हिंसाप नहीं मिलेगा। मेरी गुलिगार कभी नहीं पप्रे जाएंगे। मैं अपनी, आप सब स्वागत करता हूँ। कहते हैं कि जो अतीत हमें आगे बढ़ने से रोके, उस अतीत को भूलना ही बेहतर है। लेकिन कई बार अतीत हमें ऐसा घाव दे जाता है जिससे उबरना आसान नहीं होता। यह हमें वो खालीपन दे जाता है जिसको भरने के लिए हम नए लोग, नए जगा, नया महौल तलाशने लगते हैं। लेकिन अगर यह तलाश सही ना हो, तो यह तलाश हमें और भी बेवस और तनहा बना सकती है। मरेंद्र, मैं तुमसे प्यार में करती हूँ, प्लीज तुम मुझे भूल जाओ। नरेंद्र, बेटा, मैंने तेले, कपड़े, यहां इस्री करके रखे हैं, जल्दी से आना, और हाँ, नाष्टावी तैयार है, नरेंद्र, बेटा, हाँ, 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 जल्दी आना, लेपेटा, नाष्टावकर, क्या हुआ? इतना चुपक्यों है? वो, कुष्णी मावव थोड़ी, ओफिस में टेंचेंटी, वो, सुथरी. अभी तेक्तों तो ओफिस नहीं गया, और पहले सही टेंचेंटी पालनेए. अरे, क्या करेंगे, वो, मैं खालो, खालो, क्लो, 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 क्लो. हम... खानाओने, खाना, तुमेखा खाना, फवे-ट्रीट पसंदा योगी. खाना तुम बहुत बसंद आया, और उससे देता यह देखके अच्छा लगा, कि आज तुम कंजूसी नहीं कर रही है Excuse me या मैम, anything else? Nothing else, आप बस बिल ले आई Sorry मैम, आज 12 से 32 तक सभी कस्टमरों के लिए lunch फ्री है, हमारी अलोक सर के तरफ से अच्छा, तो तुम अपने किसी फ्रेंड के बादे ट्रीट में मुझे ट्रीट देने ले आई? चुपकर यार, वो मेरा कोई फ्रेंड ब्रण नहीं है और कौन है वो? यहां का उनर है क्या? नहीं, मैम, वो भी कस्टमर ही हैं और आज उनका बर्थडे है, वो आज उन्होंने सबको यह ट्रीट दिया हुआ है हम उनसे ट्रीट कैसे ले सकते हैं? हम तो उन्हें जानते तक नहीं है, अब प्लीज बिल ले आईए जोरी, मैम, हम बिल नहीं बना सकते हैं हाँ, अगर आपको पेही करना है, उस डोनेशन बॉक्स में पेह कर सकती है पिछे आटिए चलो, चलो, पिछे आटो, साइड में हो जाओ पिछे आटिए सर, इस लड़के के पॉकेट में दो आईडी मिले हैं एक विंशियर फाइनेंस, बियेंड रोड ब्रांच का है और दूसरा आईडी है इसका ड्राइविंग लाइसेंस, जिसमें आगरमारी का पता लिखा है इस रोड के स्ट्रेच पे कोई CC भी नहीं है बाई कम वो इस तरफ है, इसका मतलब वो उस रोड से या तो इस तरफ से या उस तरफ से आया होगा पुश्ता करके देखो किसे ने कुछ देखा क्या जी सर Excuse me Happy birthday Mr. Allo Thank you Are you okay? Yeah, yeah, I'm fine, I'm fine I'm fine आप यसे काप क्यो रहे है वो, वो क्या ना मुझे Social Anxiety Disorder है Social Anxiety Disorder? मतलब वोई ने लोग रेस्टरॉंस, इससे Social Gathering में ना मैं थुरा सा घबरार्ची होती है मुझा हार्ट बीट फास्ट हो जबता है मुझे तो लगा हमने आपकी हार्ट बीट रोकी दी वैसे आपने अपने बर्दे पे अजनभियों को ट्रीट क्यों दी है ख्याना, मैं डॉक्टर ने काहा मुझे की ने लोगों से मिलो गैदरिंग में चाहो तो सीधियम मनें सोचा कि बड़्डे इस ए… प्श्क्राइब में, इसापाताएं रहे देखते रहें थैंक्यों, रहें थैंक्यों नरेंद्रा नरेंद पार्टोले यहां क्रिडिट डेपार्टमेंट में काम करता है, हम लोग उसी के आने का वेट कर रहे थे, ये तो भी आप से पता चला सर कि उसके साथ ये सब हो गया, नरेंद्र का किसी के साथ जगडा, किसी से दुश्मनी थी, हो एडिया सर, ये वस वेरी सिंसिर और हम लोग उसे सर सिर्फ छे मेने से जानते हैं, कोई कि छे मेने पहले उसका ट्रांसवर हुआ था, छे मेने पहले कहा था हो, सर वर्दा प्रांच में था, पिछले छे मेने से, मैं उससे खूष देखने के लिए तरस रही थी, वो ऐसा निखावा कर रहा था, जैसे सब कुछ भूल गया हो, अरु खुष रहा करता था, अरु मुझे पत्ता था, क्या अरिया अधर, वो घूट रहा था, टूच्चु काता था, किसबात क्यों खुट्टनती उससे, आपको किसबे शक हैं? वैशाली, वैशाली और उसके पिता, जब हम बरदा रहते थे, डारेदर वैशाली को ट्यूशर दिया करता था. वैशाली, कितनी बारतों बता चुगा हो तो, चलो, बनाओ. बनाओ, ध्यान कहा है तुमारा? हाँ, सहाँ. अगर यही हाल रहा, तो अकाउंट्स में फेल हो जाओगी. पताने वैशाली को क्या गलत फैमी हो गए थी? कि वो एक दिन अपने पिता को लेकर हमारे घर चलिया आई? अंगल, यह कैसी बाते कर रहे हैं? वैशाली, मैं इस स्टूडेंट है और उमर में कितनी छोटी है मुझसे? अगले मैने 18 की हो जाएगी वो. फिर उसके बाद शादी करके उसको खुब पढ़ाते रहना तुम. मैं शादी नहीं कर सकता है वैशाली से. मैं तो… अगला समस्त है कि तुम कोणाशी बोलते है इस तो? इस गाव के सरपंच की बेटी का रिष्टा ठुकरा रहा है तु. बहुत बड़ी गल्ती कर रहा है, लक्षा ठेव. वो अपनी बेटी की जिन में इतना हो गया था कि उसने मेरे बेटे का किड़नेप करवाया. वो सबर्दस्ती मेरे बेटे की शादी, अपनी बेटी से करवाना चाहता था. पर मेरा बेटा, कैसे देसे वहाँ से भाग निकला? उसकी डार्क की वज़से, हम यहाँपर चलिया है. शायद, वैशाली के पिथा को बता चलिक्या होगा? इसलियो. ज़्याँ, आप सोचलिया एंजाइटी डिसोर्डर? आप यहाँ डिया है? मतलब, मैं यहाँपर हमशे जॉक करने आता हुआ, आपको कभी देखा नहीं मैंने? मैं भी डेली जॉक करते हूँ और मैं भी पहली बार आपको देख रही हूँ. अप यहीं खुई रहे हाँ? हाँ, वो… आर्मी कॉणिन. ओ, आर्मी कॉणि passions. नहीं존anne आर्मी करते हूँ रहते हैं? जीप, मैरे दादा जी आource हमेचाते है. और आप क्या करते हgage? मेराUnis केबिष़ réfetr esas. इबिष़़? वीभी, महर्वात picture ब médico". माना कि मैं अपनी बेटी की शादी नरेंदर से करवाना चाता था लेकिन जबरदस्ती नहीं लेकिन उसकी मा तो कह रही थी जूड बोल रही है वो सबसे सच बात तो यह है कि नरेंदर ने मेरी बेटी को बहका के उसके साथ संबन बना लिये थे और पुलिस कंप्लेंट करने की बजाए अपने बेठी के लिए उसका हाथ मागने चलेगे मुझे लगा वो दोनों प्यार करते एक दूसरे से शादी करेंगे इसी बात का बदला लिया मैंने कोई बदला नहीं लिया मुझे तो यह भी नहीं पता कि नरेंद्र आजकल कहा रह रह रहा है अपने बीडी को बुलाईए हमें बात करने है बहुत मुश्किल से वो इस सदमे से उभरी अभी आपको जो पुछने आप मुझसे पुछे पुरहने जख्रम कुरदेंगे तो बरदाश्ट नहीं कर पाएगी वो हाँ बोलो तर नरेंद्र के कॉल रेकॉर्स आ गए उसको आखरी कॉल तपन ने किया था और इस तपन का इश्यू था नरेंद्र के साथ वो शोश्यल एंजाइटी डिसॉडर वाला तो काफी रही इस नकला आर्मी कॉलोनी में बंगलो केमिकल का बिजनस खांदानी पैसे वाला लगता है इतना इंट्रेस्ट लिया जा रहा है उसमें इंट्रेस्टिक तो वो है पहली मुलाकात में उसको एंजाइटी हो गया था और दूसरी मुलाकात में तेरी एंजाइटी दो नहीं बढ़ा दी क्या वाद यह ओरही है हमी भी तो बताओ है कौन वो जिसने हमारे बेटी के anxiety बढ़ा दिये सर तपन दो मेने पहले इसी ब्रांच में था उसको करप्शन केस में सस्पंड किया गया था और नरेंद नहीं उसको एक्सपोस किया था सर तपन ने 15 ऐसे कस्टमर को लोन अप्रूव कियें जो लोन के लिए लिजिबल थे ही नहीं और कुछ कस्टमर को तो इसने 10 से 30 परसेंट वैलुएशन बढ़ा कर लोन अप्रूव किया हुए सब रिश्वत लेकर देखो नरेंदर ऐसे कुछ भी नहीं है नरेंदर नहीं सर सर हूँ मैं तुम्हारा और जो तुम करते हैं वो आप चलेगा नहीं यहाँ पर अगर तपन नरेंदर की वज़े से सस्पेंड हुआ था तो तपन नरेंदर को कॉल क्यों कर रहा था तुम्हारे हार्टबीट भी तेज नहीं हो तुम्हारे हार्टबीट भी तेज नहीं होती है तुम मुझे से फ्लर्ट कर रहे हैं इश्क ना बहुत ही खूपसूरट डिसॉर्डर है पर मुझे इस बिमारी से दूरी रहना है ऐसे तुम्हाई लिए अच्छा है तुम्हें नए-नए लोगों से मिलते रहना चाहिए अच्छा फील करोगे अच्छा सुनो, मुझे ना भी जाना होगा एक ज़रूरी काम आ गया है साटेड़ी प्रियो ऐसी शक भरी निगाहों से मत देखो, पापा मिलना चाहते है तुमसे पापा मिलना चाहते है? क्यो? सर, इस प्रप्शन में मैं अकेला इन वालम नहीं था सर, मैंने जो कुछ भी कि आपने मैनेजर जतिन की परमीशन से किया था लेकिन सर, जब ये बात सामने आई, वो मुकर गए और सर, मैं सस्पेंड हो गया तो फिर नरेंदर को कॉल क्यों कर रहे थे? सर, यहीं बताने के लिए कि गलत मैं नहीं जतिन है और सर, नरेंदर को भी जतिन पर शक्त था सर, मैं नरेंदर का फेवर सिर्फ इसलिए चाता था ताकि उसके सपोर्ट से मेरी नौकरी बढ़ जाए तपन और जतिन दोनों को इन्वेस्टिगेट करो वाईशा ली का बाद सुबोध भी हमारा सस्पेक्ट है इनके अक्टिविटिस चेक करो, यह सुपारी किलिंग भी हो सकता है इन सब का बैगराउंड खंगालो सर, मैंने नरेंद की एमेल अकाउंट सेख किये उसमें मुझे कुल सस्पीशिस मेल मिले है सिम्मी, मुझे कॉंटेक्ट करो, अर्जंट इस तरक्केतों कई मेल बेज़ें नरेंद रहने सिम्मी को, वो भी इसी आइड़ी पहें मकीरिये सिम्मी हैकों हेलो? कमें सर, आपने बुलाया? कमाल की प्रेजिंटेशन है, दिलखोष्ण होगे, तुम देखोगी ना, दिलके धड़कन रुखजाएगी तुम आज़े आपने लुख़ए सर, आप टीकनी कर रहे है मैं साब ठीक करदूगा, प्रिया, देखो, मैंने होटेल में सबसे शांदार स्वीट बुख़एगा तुमारे लिए और इस बार, तुम्हारे प्रोमोश्यन पक्का, ट्रस्पे यह बात सुनके तो बहुत अच्छा लगा कि तुम्हें एक आर्मी मेन के पोते हो, तो फिर तुम आर्मी में क्यों ने किया? वो अंकल मैं… तुम कहा जा रहे हु? तुम बेटो, दोस के बाजियो में बेटो, बेटो. हाँ, तुम बता रहे थे. हाँ, मतलब मैं भी आर्मी में जाना चाहता था, लेकिन पापा चाहते थे कि मैं उनका केमिकल बिजनस सम्हालो, लेकिन मैं अभी अपने लाइफ पे साथ कुछ और करना चाहता हूँ. क्या करना चाहता हु? करना है, करका है, भी परिटोर्त्न फेफे साथ करने का सोच रहा हूँ. एक ब्रूर्ण कोलना काथ चाहता ह Pak. एक पार्टनर्षिप में एकसपैंशन बहुत जल्दी हो जाता. दिविटिटलिए यहाँ. पार्टनर्षिप में ईकशपैंशन होता ही है मुझे अभी यह बात बूलनी चाहिए और नहीं चाहिए लेकिन अच्छली मैं भी अपना एक नया बिजनेश शुरू करने की सोच रहा हूँ और सो क्या मैं तुमारे साथ पार्टनेर्शिप में आ सकता हूँ अगर तुम इंटरेस्टेड हो तो मैं सोच के बताता हूँ आपको अउंकल इफ टिस ओके ठीक है पुट्टि मेली ही पोर्गी, मेरा फोन तक नहीं उठा लिए, पर एतनी रात वोगी कहां मर रही होगी यह लड़की इस लड़की ने मेरा जीना हराम कर दिया है पुरिया, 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 तुन्हें शुरापी है मैंने सपने में में सोचा था, कि तु इतनी देर रात तक बाहर रहेगी और शराप भी कराएगी है अरे, बोलती क्यों नहीं? चुम क्यों है तु? अपा गुस्सा मत करें ने, मैं बात करती हूं ना, इससे तु बात करेंगी? तु? तु कौन सी खाम है? जो अपने पत्ती को छोड़कर यहां आगर बैठी हुए और रिखिये, इससे अयाशी करने शुरू करती है मेरी जंदिगे भरवाद करती तुम तोनोंने प्रिया, प्रिया चल्ट, चल्ट, अंदर चल्ट प्रिया, प्रिया, मुझे बताएगी कि क्या हुआ? तुझे, चौट एशिलके, क्या हुआ प्रिया, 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 बोलना पेरीस, प्रिया, यह इसे... इस mail ID की personal information भी decode की लेकिन इस Simmi के बारे में कुछ हाथ नहीं लग रहा है हमने नरेंद्र के सारे call record चेक किये उसमें भी Simmi का number नहीं मिला लेकिन ये किसी का nickname भी तो हो सकता है कहीं ये Simmi वैशाली का nickname तो नहीं है नरेंद्र की जिंदगी में क्या वाकई कोई Simmi नाम की लड़की थी लेकिन वैशाली जिससे नरेंद्र की जबरदस्ती शादी करवाने की कोशिश की गई थी उस वैशाली के पिता सुबोद और नरेंद्र का ex-collect तपन भी पुलिस के prime suspect थे लेकिन इनकी ठीक से जाच परताल किये बिना ही पुलिस नरेंद्र के अतीत में किसी Simmi की तलाश कर रही थी वहीं एक दूसरे शहर में प्रिया नाम की लड़की का suicide case कई नए रहस से उजागर करने वाला था तरौ तरौ मेरी मुट्र को कभी हिंसाप नहीं मिलेगा. मेरी गुनेगार, कभी नहीं पकड़ेजाएंगे. मैं पुर्णी. प्रिया, ने असा क्यों लेखा? येन को नहीं गारके जिक्र करिया अगे? क्या हो था प्रियाके साथ? सर्वो. सर्व, प्रिया का… प्रिया का रेप हुआ था. किस नहीं की? पता नहीं, सर्व. हमने प्रिया से पूछा लेकि उसने पूछ नहीं मताया और पिर तिरा जानक से. कब हुआ ये, सर्व? सर्व करी एक हफ्ते पहले. सर्व, वो जब घर आई तो बहुत नश्य में थी, सर्व. एक हफ्ता गुजल चुकरा. तो आप लोगोंने कोई पुलिस रिपोर्ट क्यों नहीं लिखो है? सर्व, सर्व, मैट डर गया था, सर्व. और प्रिया भी कुछ बताने को तयार नहीं थी. लेकिन मुझे यह ही पता था, सर्व, कि प्रिया ऐसा कदम उठा लेगी. एक हफ्ते पहले, वो कहां से आ रही थी? सर्व, एक हफ्ते पहले उसका फोन आया था मुझे. आफिस में थी, वो उसमें फोन पर कहा? सर्व, हलो, हाँ, दीदी, वो आज थोड़ा लेट हो जाएगा घराने में. देर हो जाएगी क्यों? एक्चुलि एक पार्टी में जाना है. किसकी पार्टी में गई थी? सर्, यह तो नहीं पता किस पार्टी में गई थी, लेकिन हाँ, उसने कहा था कि वो किसी नील कमल होटल में है. नील कमल होटल? हाँ सर्. डेट क्या थी? सोलाव अक्तूवर. प्रिया किस ऑफिस में काम करती थी? डैन ग्लोबल बीपीयो में काम करती थी. प्रिया का कोई बाइफ्रेंड, कोई… नहीं, चाहरे, बोंड है, भ量 है. प्रिया, प्रिया, प्रिया. प्रिया पाम. हलो? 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 पर प्रिया क्या? मैं लेकी चलती हूँ, तुम्हें. या, प्रिया ने शुप्साइड कर लिया? जी, और प्रिया के घरवालों के कहने को उसका रेप भी हुआ था. प्रिया अखरी बार आफिस का वाया थी. यही कोई एक अवते पहले? डेट? यहीएड. शायद 16th October. यहीएड. 16th October. क्या 16th October को आपके आफिस की तरफ से को पार्टी अर्गनाज़ की गए? नहीं, सर्. पार्टी तो कोई नहीं थी. लेकिन प्रिया की बहन का क्याना कि उस जिन प्रिया आफिस के बाद किसी पार्टी में गई थी? हो सकता है कोई पर्सनल पार्टी रही हो उसके. लेकिन हमें कोई जानकारी नहीं है इस वार में. हमें 16th October की सिस्टी फुटेज देखने हैं. जूम को? अजिन प्रिया जब आफिस से बहार निकली, तो सिस्टी फुटेज में वो आपके साथ कुछ बात करते हो दिखाई दे रही है. अब दोनों के अपस में क्या बात हुए थी? सर इतना तो कुछ ध्यान नहीं, नॉर्मल ही बात हुए होगी. अजिन प्रिया आफिस के बाद किसी पार्टी में गई थी? पार्टी कुछ थी? पार्टी? सर, मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता. सर, सोल ओक्टूबर को कोई पार्टी नहीं इए थी हमारे होटल में है. ठेकिन सोल ओक्टूबर को यह लड़की आपकी होटल में आई थी. सर, यहां पर तो आए दिन नहीं लोग आते रहते हैं. बहुत मुझे कैसे याद रहिए? इस लड़की का नम प्रियाश ने रहिए? क्या इस नाम से सोल ओक्टूबर के आपकी होटल में कोई बुकिंग है? इस नाम के तो कोई भुकिंग नहीं सोल ओक्टूबर के? इस रिजॉल्व करने होगे, वनना इससे अलोग की तब तो बिगड़ती जाएगी. अम सॉरी अलोग, पर तुमने तो कहा था तुम्हें सोशल एंजाइटी डिसॉडर है. तो माम किस क्राइसिस की बात कर रही है? अलोग की शोशल लाइफ तो कुछ है नहीं. और एंजाइटी के परस्नल और प्रोफिशनल बहुत सारे रीजन्स है. एक कमरे में अपने आपको बंद कर लेने से इसका सॉलूशन नहीं निकलेगा. आपको कोई ना कोई पॉजिटिव डूढ़ना होगा, जिसकी वज़े से आलोग के दिल और दिमाग पर कम असर बढ़े है. एवाजा पप्पा, मेरे और संदय के बीच में चाहे जितनी भी अनबनू. प्रियाला निमी भहीनी पेक्षा जासते इज़द दिलिये, इतना बड़ा हस्सा उसके साथ हुआ, और तुम्हें माला संगीतला नहीं? क्या बताते तुम्हे? हाँ? मै तो मै प्रिया भी इनको फुट्रे आख नहीं भाती थी. अब यहाँ पर उसको बहन बोलके हैं, हमारे जाख में को रहतने की कोशिश का. अज़त प्रोवले में तुझा? हमेजहां मेरे इंटेंशन पर शक्क करती हूँ. माला मै ते, क्या इंटेंशन है तुम्हारा? तुम्हना मेरा मुम्हेरा… गबास, ऐसे समय में वी तु-तुम्हारा है? देखिए, हम लोगों ने पता किया, सोला अक्टूवर को नील कमल होटल में कोई पार्टी नहीं थी. या? होना ही सोला अक्टूवर को आफिस के बाद, प्रिया किसी पार्टी में गई थी. लेकिन सर, प्रिया ने हमसे यही कहा था कि वो नील कमल होटल गई थी. अब या तो प्रिया ने आप लोगों से जूट बोला, या फिर आप लोग हमसे जूट बोलें? सर, हम जूट बोलेंगे सर? बदनामी की वाज़े से आप लोगों ने पुलीस रिपोर्ट नहीं किए. पर हो सकता है. प्रिया पुलीस रिपोर्ट करना चाहती हूँ और आप लोगों उसे मना कर रहे हूँ. इसी वज़े से तंग आकर उसने सुसाइट कर लिया. नहीं सर, वो हमसे तंग नहीं आये थी. लेकिन कुछ तो था जो उसे अंदर ही अंदर खाये जा रहा था. क्या था जो प्रिया को अंदर ही अंदर खाये जा रहा? इसकी वज़े से उसने सुसाइट किये. सुसाइट नोट भी लिखा. ल lenकीन सोसाइट क्यूं किया उसका जिकर नहीं कि want ते यह ऐसा थ हो ने प्रिया के गुणागारां को प्रिया नहीं बल्के आप लुक बचाना चाहते है ऐसा कुछ नहीं सर दरसल प्रिया ने हमें कभी नहीं बताया कि उसका फिर्ट किसने किया था और सर हम तो खुद ही नहीं समझ पा रहे हैं कि किसने मेरी बेहन की जिबान से दी कि वो हमें I am sorry लिखकर चले गई सर और ये सवाल भी जियों का त्यों बना हुआ था कि अगर प्रिया उस रात नील कमल होटल में गई ही नहीं थी तो उसने अपने घरवालों से क्यों बोला कि वो वहां गई थी और उसने अपने suicide note में ये क्यों लिखा कि उसके गुनेगार कभी पक्ड़े नहीं जाएंगे लेकिन पुलिस इसे चुनौती की तरह से लेते हुए लगातार उन अपराधियों की तलाश में लगी हुई थी जिन्होंने प्रिया को आत्मत्या के लिए मचपूर किया था प्रिया के मोबाइल में इस तरह के कई फोटोस हैं, देखिए कोई लड़का या और बाफ्रेंड का चेक्टा? इसके कॉल्टी पॉट्स चेक हो रहे हैं मंकिन है प्रिया को उसके ये फोटोग्राप दिखाकर उसे ब्लेकमिल करने के कुश्चिश कर रहा हूँ नहीं, सर्, हम इन फोटोस के बारे में कुछ नहीं जानते हैं मैं यह सोच के अहरान हूँ कि इतना सब कुछ सहने के बाद प्रिया चुप क्यों रही? प्रिया के चुपी टूट सकती थी, अगर वाक्त रहते हैं आप लोग हमारे पास आई नहीं हाँ, सर्, मैं मानती हूँ कि हमारी गल्ठी है, लेकिन सर्, आप उसके गुनेकार नहीं बचने चाहिए अपने आपको समहल बेटा, उसके गुनेकार आप भी है पापा इतनी ज्यात्ती सही उसने, और उसे उसके बाप का ही ताप नहीं मिला मैं आपती है, कुछा है, सर्, आप मुझे यहां प्यक्यो लेकर आया'RE, मैं ऐसा क्या किया है मालम है, ना, प्रिया़ने से सबस्टा किया अर उसी प्रिया से, तेरी ज़रूर्व से जादा ही बात होती थी, क्यों? क्योंकि तेरा इस के साथ अफेर चल लाता है मेरा ऐसा कोई अफेर्ड नी था उसके साथ, सर मेरे ओफिस की कलीग थी, काम के सिलसले में उसे बात करता था, सर मेरा यकीन मान इए, ऐसा कोई अफेर्ड नी था मेरा जल माल लिया, तेरी प्रिया से सरफ काम के सिसले में बाते होती थी, और बाते होती थी तो कभी बात्चीत में प्रिया ने अपने किसी दुख या परेशानी का जिकर तूम से किया था? वो सर आप हमारे ओफिस के फीमेल एंपलाई से जाके पूस लिजे, आप ट्राइ कीजे, कोई ना कोई अपना मुझ खोल देंगी, तू अपना मुझ खोल, साफ साफ बोल क्या बोलना चाहता है? हमारा जो बहुत से जैदत, वो ठीक आदमी नहीं है सर, और मुझे शक है कि वो प्रिया को मॉलेस्ट करता था, सर, किसी ने आपके कान भरे हैं, मैं एक शरीफ आदमी हूँ, मैंने कुछ नहीं किया है सर, तेरी शराफत का चोला तो हम अभी उतार देंगे, फोटोग्राफ दिखा, बैग्राउंड देख, लोकेशन देख, कुछ याद आया, यह करता है, कि तो अपने फार्म माउस पर ऑफिस पार्टी औरगनाईज करता था, अब यह बोल, यह फोटोग्राफ दिखा गए, तो प्रिया को ब्लेकमिल कर रहा था ना, मानता हूँ, यह फोटोज में निकाले हैं, लेकिन सर, शोचन तो वह भी मेरा कर रही थी, अग प्रि सारी मैं शायद अगलत रूम में आगया है, जब मुझे होशाय तो मैं बिस्तर में पड़ा था, बदन पर एक कपड़ा नहीं, उसके बाद एक लड़के का फोन आया था, मुझे धमकी दिया उसने कि अगर मैंने उसे थीस लाग रुपे नहीं दिये तो मेरे सारे वैसे वा रुपे देने पड़े, यह वा फोटोस है, इन फोटोग्राफ में लड़कों को चेहरा नजर नहीं आए, कौन है दोन लड़के, मैं नहीं जानता है इने सार, लेकिन वो तीन लड़के थे, दो जो इन पिक्चर्स में देख रहे हैं और तीसर जो पैसे लिने आए आथा, और यह सब कहां पर होगा? प्रिया की पोस्तमॉटम रिपोर्ट से यह जज कर पाना मुश्किल था, कि क्या आत्मत्या से साथ दिन पहले वाकरी उसके साथ रेप हुआ था, वहीं प्रिया का बॉस जैदत क्या वाकरी ब्लाक्वेलिंग का शिकार हो रहा था, या फिर उसने अपने आपको प्रिया के अबेट्मेंट अफ सुसाइट केस से बचाने के लिए कुछ शड़यंत्र राचा था सर ठीक से कहने सकता कि सोल अक्टूबर को यह लर की यहां आई थी या नहीं तो रूम नमर बन जिरो फॉर किस ने बुक किया था सिम्मी वागिमारे के नाम से बुकिंग की थी इसके सब कोई लड़के भी आए देगा है ठीक से याद नहीं है साब मुझे सोल अक्टूबर की सीचेटीव फुरेज दिखाई मची सुरी सर, हमारे पास एक हफ्ते की रिकॉर्डिंग रहती उसके बादवली सारी आउटोमेटिकली डिलीट वजाती है रूम नमर बन जीरो फोटो दिखा सकते हैं ना? यहां, सर. सुर, रूम नमर एक्टोच चेक किया हमेने रूम तो वैसे ही दिख रहा है, जैसा फोटो में है और एक बाद सर, रूम की बुकिंग भी सिम्मी वागमरे के नाम सो हो लिए सिम्मी वागमरे? जी हां सर, और एक बाद है सर, वो फोटो प्रिया के बॉस को जिस email ID से बेजा किया था उसका एड्रेस सिम्मी 1729 है प्रिया के बाद का कहाना है कि उसे उस होटल में प्रिया ने बुलाया था जबकि होटल में रूम सिम्मी वागमरे ने बुक किया था तो क्या सिम्मी वागमरे ने खुद को प्रिया बताया? और उसी ने प्रिया के बॉस को होटल में बला है अगर सिमी ने प्रिया के बॉस को ट्रैप किया है तो प्रिया का रेप कैस ने किया होगा उन लड़कों ने जो प्रिया के बॉस के साथ फोडो में देख रहे हैं प्रिया के बॉस ने किसी तीसरे लड़के का बजिकर किया था उसे लड़कों के स्केचिस बनो और ये सिम्मी के ऐड़ी पर एड्रेस कहा है? वो वर्दा के एड्रेस लिखा होगा है वर्दा पुलिसे तुरंट कंटेक्ट पर अब पता लगाओ ये सिम्मी कहा है वो कैसार नहीं सर, हम इसे नहीं जानते हैं असर इसे तो क्या? हम किसी भी सिम्मी को नहीं जानते है पुछार सर ये तो प्रिया का बॉस जैदत है लेकिन ये साथ में दो लड़के को ने ये समझ में नहीं आ रहे हैं लेकिन सर आप ये सारी बाते हम से क्यों पूछ रहे हैं? प्रिया के बॉस जैदत का कहाना है कि प्रिया दो लड़कों के साथ मिलका उसे ब्लैक्मिल कर रही थी सर जूट बोल रहा है वो प्रिया ऐसा कुछ नहीं कर सकती सर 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 सिमी के ऐड़ी पर वर्दा का एडरस था वहां पर कोई नहीं रहे था लेकिन सर जब वर्दा पुलिस ने सिमी के ऐड़ी देखी तो उसे बता चला कि छेमी इने पहले सिमी वागमने बाद से गाइब हो गय थी और कुछ दिन के बाद उसका मडर हो गया थी वामों के शेकल तो काफी मिलती है और इस लड़की का नाम भी सीमी वागमने सेम नाम, सेम शेकल, सेम सरने लेकिन अगर सीमी वागमने का कातल हो गया था तो इसकी फेक आईडी देकर होटल में रूम किसने बुखिया सिमी वागमने का मडर किसने किया वो किस पो अभी तक सॉल्म नहीं हो ऐसा और वर्दा पुलिस से पता चला है कि सिमी का नरेंदर नाम का एक दोस्ता और चार मही ने पहले नरेंदर का भी मडर हो गया था नासिक पुलिस नरेंदर का मडर केस एंडिल कर रही थी था और सिमी का मडर केस में नासिक पुलिस ने टेक ओवर कर लिया नासिक पुलिस है मिलना पड़े है हॉजरा होटलों को फंगालों उन्होंने एक मरे हो शक्स की आइडी पर पुटल में रूम कैसे बुख कर दी? या सर्थ जिस दोरान सिम्मी वर्दा से गायब हुई उसी दोरान ये नरेंद्र विंशोर फैनांस की वर्दा वाली ओफिस में जॉब कर रहा था अमने पूछताच की तो पता जला कि ये दोनों का अफेर चल रहा है पहने तो हमें लगा कि दोनों का कातिल एक ही हो पर कुछ लीड नहीं मिल पाया नरेंद्र की मा बोल रही थी कि ये सरपंच सुभोत के डर से उन्होंने वर्दा छोड़ा लेकिन इस नरेंद्र ने वर्दा वाली अपने ब्रांच में इतने घपले की होए थे कि उस पर इंक्वाइरी बैटी हुई थी कैसे घपले ये देखिए किसी बाब बेटे को दो करोड का लोन पास कर दिया था और वो भी फेक डॉक्यमेंट बे चीट सर ये सिमी और नरेंद्र नादपूर के कॉलिज में साथ में पढ़ते थे मैंने जब इनके पुरानी कॉंटकेट्स खंगा ले तो इनकी कॉमन फेंट का पता चला जो मझे सस्पीशर से लग रही है कौन सी कॉमन फेंट रानी सिमी के मड़र के ठीक पहले तक कि ये रानी उसके साथ सिफ सोचल मीडिया अकॉन पर टच में देजा और रिसेंटली इसने बना सोचल मीडिया अकॉन बंद कर दिया ठीक उसी वक्त जबसे हम सिमी और नरेंद्र के मड़र के इसमें इंवाल हुए तो मैं लगता है कि रानी हमारी इंवल्मेंट की विए से डरके गाव हुई है वो सकते हैं सार इसलिए मैंने रानी के सोचल मीडिया अकॉन पर जो उसका एड्रेस में इंशन है उसको निकलबा लिया इसला मैंने बोल दिया ना मुझे नहीं पता रानी कहा है विलिव मी आपकी अपनी बेटी कहा है यह आपको नहीं पता कैसे विलिव करें उसने मेरे साथ रिष्टा तोड़ दिया है वो तो मुझे अपना बापी नहीं वानती क्यों ऐसा क्या हुआ होगा था आप दौनों के मैंने मेरे 50 राक रुपे लगाए और आपने जो करोड़ों गाइब कर दिये मैं कहती हूँ इसी वक्त इसे सारा का सारा पैसा वापस कीजिए क्या वापस कर दूसे यह मेरी पेटी को मेरे खिला भड़ कर रहा है इस तो में छोड़ूगा ने अगर आपने और हंगामा किया ना तो फ्रॉड के चार्ज में हम आपको अंदर करवा देंगे मुझे चोहर बोलके उस तम ही नहीं के साथ भाग गई हूँ अपने बाप को फोन ही नहीं करती अपना बाप जिन्दा है या मर्ग है कोई फरक में पड़ता उसे उसका फोन बंद है उसका सोचल मेडिया कॉंटेक्स सब कुछ बंद है वो लड़का आ लोग, राइट? रहता कहा हूँ? वो, आर्मी कॉल्नी में उसके दादा के घर पे लेखता है लेकिन जाओगे वहाँ पर तो ताला मिलेगा आपको और उसके पोन भी बंद है उसके कोई तस्वीरा आपके पास? आलो विशार अर्मी कॉल्नी का अगर तो कर्नल शम्चेट सिंका है और यहां पे उसका कोई बोता भी नहीं है और कमाल की बाद तो यहां सार यह गड़ सालों से बंद है तो पर आलोग यहां पर रहने कैसे आ गया? अब इतना तो तय नहीं है कि इसका नाम आलोग है यह नहीं लेकिन इतना तय है यह कोई बहुत बड़ा थाग है नरे अंदर ने जिन दो बाप बेटों के लिए लोन पास किया था नों के फाइल देख रहा था उस फाइल पर दो तस्वीरें लेकिन दोनों तस्वीरें इस सेम शक्स की अलग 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 गट अपना अनेश हमें किसी भी सूरत में इस थाग को पाकड़ना और पता लगाना के रानी के टच में कैसे है सर मै और रानी उससे कैफे में मिले थे और सर वो बोलता था कि उससे सोशल एंग्जाइटी डिसॉर्डर है आते यसे काप क्यो रहा है? क्या ना मुझे सोशल एंग्जाइटी डिसॉर्डर है मैट्रिमोनियल साइट के कई लड़कों को रिजेक्ट करने के बाद रानी उस आलोक की प्यार में गई और इसके लिए मुझे कुछ पैसे भी दिये थे साब सर फिलाल उस लड़के के बार में कोई लीड ने मिल रही है उसके फोटोस दूसरे थानों में सर्कुलेट करवाती है रानी की फ्रेंड ने बताया अब कर दो आपके अंधा बगोछ सही निक्राइब था इस लड़के के अलग़ग में ट्रिमुनियल साइट पे अलग़ग नाम से प्रफाइल है यही लड़का सीमी से राहूल और प्रिया से मानवबन का टच्च में है रानी के फादर के पचास लाग और रानी को लेकर गया हो गया प्रियान ने से साइट कर लिया और रानी पाताने इसने रानी के साथ क्या किया अगो तरमने कम्प्रीटों गेर पेक्सी मतलसे इस लड़केके अलगल गेटपके कई प्पोडोस डवलप्तिते हैं यह देगे, sir. हम यह कैसे बता करेंगे? कि इस वक्ती लड़का कहां पर है? किस इस्टेट में है? किस बेश में है? और किसको अपने टार्गेट बना रहा है? काम अश्क ज़रूर है, पना मुझकी नहीं. ट्राइ-ट्राइ उन्टिल यह सक्सीड़. मैं यह ज़रूर, कहींना कहीं अपना अगला शिकार ज़रूर कर रहा होगा. हुआ. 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 अनु, क्या अगलियो? बाष्च्वा, पनातुर्य हुलिया बदलनेके, अब तरह खुलिया हम बदलेंगे. ऐसा के तो खुद को आएने में नहीं पहचानता है को. अब तक कितनी लड़कें को फसाया? सत्रा लड़कें को फसाया. लेकिन पता नहीं था, जो ठारभी होगी वो पुलिस वाले इंकले के. तो तो सरफ लड़कें को फसा कर मारता था. तो नरेंदर, नरेंदर को क्यो मारा? जो मैं सिमी के साथ था, तब उसने अपने दोस्त नरेंदर के बारे में बताया मुझे. पापा के कमपनी को फ़र्ण की जरुवाद है. उसने मुझे नरेंदर से मिलवा दिया. नरेंदर में जालसाजी को पकढ़ ही निपा, उसने लगता था कि सिमी उससे प्यार करती है. सिमी निए उसको गलत फ्रहीं दूर्ण करती है. कि नरेंदर मैं तुम से प्यार निह przypरती है, चुछी दिनों में लोन का पैसा मेरे खाते में आ चुका था. और मैंने शिमी को मारके उसे घाब कर ती है. ओक जिस तरहसे नरेंडर मील करके शिमी को डूढ़ने लगा, पुझे लगा हूं मेले खतरी है. तो मैंने बिना वक्त हो आए नहेंदर को भी माहर के सिमी के पाल पेश्टिया अब ने तक्रेवन सारी लड़कियों को मैटी मुन इल साइट पर सपॉट किया अब फिर उने पना शिकार बना लेकर रानी रानी को काहा सपॉट किया जब मैं सिम्मी के साथ था तब उसने अपनी दोस रानी के बारे में पताया bus रानी अबनी माप की इक लोवती बेटी थी मैंने उसके बाप के पचास लाग दब अंदर किए और उसके बीटी के उसी पर दूर कर दिया अगली टागेट बनी प्रिया, मैं उसके जिन्देग में दाखिल हो गया, जब मैं प्रिया से रेगुलर मिलने लगा, तो एक दिन उसने बताया कि उसके बॉस ने उसके कुछ फोटो निका ले, जिसके ज़रीए वो उसको बैकमिल कर रहा था, मेरे दिमाग में एक आइडिया मुझे लगा कि प्रिया से जाधा पैसा तो में प्रिया के बॉस से नितलवा सकता हूँ, तो मैंने उसे कन्विंज के, तुम्हें काम करो, उसे हील कमल होटल में बुलवा लो, पैसे मिलते ही मुझे प्रिया को गयब करना हूँ, और आप लोगो उज़ाने के लिए, पोन से पर जंदा क्यों छोड़ो, मारना तो प्रिया को भी था, लेकिन लगा कि कुछ दूने मज़े गल लेते, फिर मारतेंगे, उस रात को मैं और मेरे दोस्तों उसके साथ तुम्हें, पिछले वार जो तुन्हें काट कोट के फेगा था था ना, रसे नहीं करना है, नमदे रहे कि अधिया, उस लटकी का ना, बढ़े वो, बढ़े एक जाए जाए जाए, आटो, आटो, चलिए जाए विया मुझसे दो भांपिए, यह मेरे खौफ से भागने प्रिया, आत्मात्यय अखली बिचार देना, उस संदकी भाव, कौनों का खौफ तो जैसाता आएका हम आए दिन कई अजनवियों से मिलते हैं, लेकिन किसको अपना दोस्त और किसको हमदर्द बनाया जाए, इसको लेकर सतर्क होना बहुत जरूरी है अब मैं आनूप सोनी आप से विदा लेता हूँ, फिर मुलाकात होगी क्राइम पेट्रोल सतर्क में एक और नए केस के साथ, तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और देखते रहें क्राइम पेट्रोल सतर्क, जैहन कर दो कर दो